ओम साइराम स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से भक्तो आज के इस वीडियो में हम आप सभी को स्री साइ बाबा के पावन गरंद स्री साइ सच्चित का किस तरह पाट करना चाहिए और क्या गलतियां हमें भूल कर भी नहीं करनी चाहिए इस वीडियो में आपको विस्तार से बताया जाएगा बसरते अगर आप साई बाबा को मानते हैं साई में आपकी पुन शद्धा है तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं भक्तो वीडियो सुरू करने से पहले एक बार सच्ची सद्धा के साथ कमेंट बॉक्स में जै साई राम जरूर बुले ताकि वीडियो की सुरूर अच्छी हो भक्तो अगर आप सभी आपके इस चैनल पे नए हैं तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके नौटिपिकेशन वीडियो को आउन करें ताकि शर्पतम आने वाले वीडियो आपको प्राप्त हो जाए भक्तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि स्री साई सच्छित महा गरंथ कोई पुस्तक नहीं या भुक नहीं है कोई समान गरंथ भी नहीं है अपितू ये साक्छाथ स्री साई बाबा का श्वरूप हो है अता इसे बड़ी सद्धा भक्ती की दृष्टी से देखना चाहिए औ कभी गंदे जूठे या अपवित्र हाथों से नहीं चुना चाहिए हात धोकर तब इस पर इसका करना चाहिए साई महा गरंथ के सुनते पढ़ते समय सामने उनकी और कभी भी भूल कर पैर करके नहीं बैठना चाहिए अन्था बड़ा हिपाप लगता है स्री साई सचित महा गरंथ को पढ़ते समय भूल कर भी आप अपनी उंगली के उपर ठूक लगा कर पन्ने नहीं पलटने चाहिए श्री साई सचित महा गरंथ को नीचे प्रिथिवी पर नहीं डालना चाहिए उसे हमेशा उच्च आसन पर विराजमान करना चाहिए भक्तों आप लोग इन बात उसेयरतों का विसेस रुप से ध्यान करें कि श्री साई सचित महा गरंथ को अनाधिकारी के हातों में कभी नहीं देना चाहिए जो महा गरंथ का निन्दक है उन्हें कभी भी भूलकर भी महा ग पुझ ब्राम्भनों के स्री मुक्से सुनने से महान पुण्य की प्राप्ति होती है अता उनके स्री मुक्से आप सभी श्रवाण जरूर करें या जो परम् साही भक्त है जो बाबा का बहुत ही शेवा करता है उनके द्वारा कही गई साही सचित महाग्रण्थ को सुनने से सभी भक्तों के कष्टों को भगवान साही नातमहराज दूर करते हैं श्री साइस सचित महागरंत को संसारिक पुस्तकों तथा पुर्टू फार्सी आदी की किताबों के साथ भी नहीं रखना चाहिए और उनके नीचे तो भूल कर भी आपको नहीं रखना है स्री साइस सचित महागरंत को आप पढ़कर सुनकर उनमें जो कुछ लिखा है यथा सकती उसके अनुसार चलने का प्रत्न करना चाहिए और उनकी आग्या का पालन करना चाहिए स्री साइस सचित महागरंत को भूल कर भी उपेक्छा के दिष्टी से नहीं देखना चाहिए और उसे योही इधर उधर नहीं डाल देना चाहिए उसके उपर हिसाब किताब भी आपको नहीं रिखना है आपको इन बातों का विशेश रूप से ध्यान देना है यदि स्री साइ स्री साइशचित महागरंद अपने पास ना रखना हो तो उसे आप किसी विद्वान ब्राम्हण को दे देना चाहिए या किसी साइशचित महागरंद को सुनकर रेशमी वस्त्र में लपेट कर पूजा के इस्थान में रखना चाहिए और उस पर पुस्प चंद्राधी आपको चढ़ाना चाहिए बन सके तो स्री साइस सचित महागरंत को ब्राम्हण को दान देना चाहिए और बड़े समारों के साथ महागरंत की कथा करानी चाहिए स्री साइस सचित महागरंत के सामने जो गंदी बाते करते हैं और जो इसे जूते पहन कर पढ़ता है और जो तनिक भी अब सब्दों का प्रियोग करता है वह घोर पाप करता है जो अंडे, मास, मचली, प्याज, लहसून, सल्जम, सराव, आदी का सेवन करते हैं और इस महागर के इस पर्स करने के वे अधिकारी नहीं है उन्हें इससे दूर रहना चाहिए स्री साइश सचित महागरंत की ना कभी निंदा करनी चाहिए और ना कभी निंदा सुननी चाहिए और ना निंदकों को इसे सुनानी चाहिए स्री साइश सचित महागरंत घर पर आते ही मारे प्रम भाग योदय हुआ मानना चाहिए भक्तो ये था स्री साइश सचित महागरंत को पूजन विधी और कैसे इसका सम्मान करना है आशा करते हैं आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी होगी और आप सभी साइश भक्त अब से स्री साइश सचित महागरंत का बहुत ही इसे इस रुप से सम्मान के साथ इसे रखेंगे इसे पढ़ेंगे और सदेव बाबा की महिमा का बखान करेंगे इस वीडियो से अगर आपको लाव होता है तो आप सभी इसे जादा से जादा शेयर करें ताकि साही बाबा आपकी सारी मनुकामना पूर्ण करें और आपके जी साहिनात महराज की जय शिरडी वाले साहिनात महराज की जय ओम साहिराम